मन्च पर उकस्थित सभी मान्यवार और सामने बैठे हुए सभी सुधी विद्वजन नाजरित बंदु माता बनी के हैं समय का अभाव, समय का अभाव ऐसा हम पेते हैं मास्तों में समय का अभाव यह असंभाव बात है ना कशाव विश्व का विले हो जाएगा तो समय तो है और चलते रहता है किसी को कम जादा नहीं है हम उस समय को मर्याजित कर देते हुए साड़े छे बजे तो यहां रहना है साथ बजे वहां पहुझना है यह मैंने कर दिया समय में नहीं किया है ऐसे दुनिया में बहुत कुछ चलता है, अपने देश के बारे में भी हमने पहले कुछ कर गिया, अब हमको ही उससे बाहर आना है, ये बात सही है कि हम अपना इतिहास भूल जाए, इसलिए लोगों ने प्रेयत्म की है, लेकिन वो अगर हमको ये बता रहे थे कि तुमारे पुर्वज मूर्ख थे, उन्होंने कोई रणगवरो प्राप्त नहीं किया, और उनकी संतान होने से तुम नालाये को, ये बताना तो उनको आवश्यक था क्योंकि उनको अपना स्वार्थ को स्वार्थना का, लेकिन उस पर विश्वास रखना हमारे लिए क्यों हमवारे हो कि ये तो हमारा दोस्त है, हमने अपनी शरद्धा को बंद कर दिया, अभी सबुद दे रहे हैं, अब हर बात का सबुद थोड़ी भंगा जाता है, कि कितना भी आप कहें, हर बात का सबुद दिया नहीं जा सकता, इतिहास के सबुद प्राप्त करने की, उनको पक्का करने की जो प्रक्रिया है, वो भी कुछ हजार वर्षों के पूर्व के इतिहास को खोशते समय, वो अर्थाहिन हो जाती है, जैसे कारबन डेटिंग कुछ हजार वर्षों पूर्व तक का ठीक चलता है, उसके पीछे गए तो उसमें भी गल्किया हो जाती है, और इसलिए अपने यहां पर जो इतिहास लिखा गया, वो आजकल जो इतिहास जैसे लिखा दाता है, डेट देखे ये सबूतों, ऐसा नहीं, वो कथा के रोपना बताया गया, क्योंकि इतिहास क्यों सुनना है, वो मनोरंजन के लिए नहीं सुनना है, या एक information चाहिए, ऐसा भी नहीं, लेकिन इतिहास से कुछ बोध लेना है, और उसके अनुसार अपने वर्तमान को ठीक बना कर चलना है, ताकि मविश्य ठीक हो जाए, इतिहास का कोई उप्योग नहीं, ऐसा हमारे यहां माना गया है, इतिहास से ही सब कुछ है, वर्तमान का कुछ उप्योग नहीं, यह से भी हमने कभी कहा है, क्योंकि हम जानते हैं, कि समय है, समय चलते रहता है, तो समय है, इसका मतलब वर्तमान भूद बहुत बवीश्य ती और इसलिए इसका ज्यान रखना बहुत आवश्यक होता है कुछ ज्यान हमको सिधा सिधा सबतों के ज़रीये मिलता है कुछ ज्यान परंपरा से मिलता है कि हमारे देश का जीवन इतना प्राचीन है और हमको बाहर से आकर हमको हमारी मुर्खता बताने का प्रयास करने वालों को यह आवश्चक था कि विश्व में उनसे प्राचीन कोई नहीं है इस इद्धकर्ण और उन्होंनों जो इतिहास मान लिया था वो 4000-5000 साल पहले सुरुष्टी का निर्मान हुआ यहां से शुरू होता था तो हमारे सारे इतिहास को इधर लाना फिर उसके लिए कुछ लोगों को खारिश कर जेना यह हुए ही नहीं तिर रामायन महावारत यह कविता है कविता कोई कविता है 8000 साल चली है पाचाजार साल चली है केवल कविता हुने से लिए लोकष्वुती की जो परमपराय चलती है वह इतने दिर्गकाल वही चल पाती है जिनके अंदर कुछ तत्थ्य कल्पना इस लेकिन फिक है जो भी हुआ सवभाग जैसे इसको याद करना चाहिए यह हमको याद आया क्योंकि हमने यह जाना कि उधार की पहचाने उधार की कलाए नहीं चलती हमारा क्या है वो बताना पड़ता है दुनिया में ऐसा है हां जिवन बिली आई हां अगर शायकल चला है तो तुकिट लेकर हम देखने जाएंगे त। लीकिन उसको हाथी रिकास नहीं trzy उता है शेर बकरी एक ठाले में खाना खाते हैं, ये दुरस्य देखने के लिए रम जाते हैं, उसको उसका विकास नहीं कौता है. उसका उसके अपने प्रकुर्टियों, उसका अपनला जीवन है, वैसे हर देश के अपनी प्रकुर्मतिय अपना जीवन है. महाभारत को महर्ची व्यास ने ही ये जय नाम का इतिहास है ऐसा कहा है और उनको जोट बोलने का क्या कारण होगा एक common sense which is most uncommon, उससे विचार किया तो हर बात का सबूर महामारत में व्यास क्यों गलब वोले ना व्यास ने कभी इंद्रप्रस्त की सिवासन के आस नहीं लगाई नास्तिनापुर के वासन वो तो एक रुषी थे उनको कुछ नहीं चाहिए था लेकिन वी जो बात कहेंगे न महामारत उद्ध का इतियास नहीं यह बात सही ही, महामारत में उद्ध है महामारत क्यों कहानी के रूप में बताया गया है तो संभार को रोकने के लिए बताया गया जन्मे जय के सरपस सत्र को आस्तिक रूशी ने आकर रोगा जन्मेजे को अपनी गलती जान में आई, वह उसा रूब ड़े, उसके बाद जन्मेजे व्यासमहर्शी को पूछता है, व्यासमहर्शी जुवाँ आ गये, कि इससे तो मैं बज गया, लेकर आगी भी प्रसंद आएंगे हो, मेरी जिवन में आएंगे ऐसा नहीं, मानवता की ज किरती हमने सुनी है, कवरव, पांडव, दोनों हमारी पूर्वजे, और दोनों एक से बढ़कर एक वीर थे, बुद्धिमान थे, शास्त्र ज्याता थे, सब कुछ था, लेकिन उन्द में एक बहुत बड़ा कलह हुआ और उसके चलते इतना बड़ा संभार हुआ, ऐसा हमें सुनते हैं, कभी किसी को लगा नहीं कि ये कला नहीं होना चाहिए, कभी कसी ने कुछ प्रयास नहीं किया उसको रोकने का, जन्द में जाएकी जिग्या सामी ये भी बात ओकरता है, और इसलिए व्यास महरशी उसको बताते है, इसलिए जो अभी कहा, कि महाभारती तो मनुष्य ने कैसा होना ये में मैंने कैसा होना चाहिए, ऐ रामान पढ़ो, वो आदर्श है, धुनिया कैसी है उसमें कैसे चलना, मैं तो राम जैसे बनूंगा लेकिन मुझे जिस दुनिया में इसे जाना है उसमें उसको टिकाए कैसे चलना महमर अओर जीवन के इस पूरा शांती परोड़ा उसमें राट्र को कैसी चलाना किसके किसके क्या करता वे होते हैं सारा विवरण है और मनुष्य समुवने सुष्टी के साथ कैसे रहे हैं ऐसा एक समग्र जीवन का बोध यह नहीं करेंगे तो क्या प्रणाम होते हैं ऐसा युद्ध होता है ऐसा समुवर होना पड़ता है तो यह सब यह जो बात है कि मनुष्य भी जिए वो अच्छा होकर जिए वो ऐसा जीए कि सारी दुनिया को अच्छा बनाएं दुनिया जैसी है उसमें से जाकर उस दिन में को अच्छा बनाते हुए वो चले और मानवता है इसी चले तो सुष्टी का भी विकास ही हो कल्यान ही हो उसकी हानी नहीं हो यह जीवन जीने का जो तत्व है उस तत्व को अपने आपर धर्म का दे है वो रिलिजन नहीं है वो अलग बात है पूजा अलग बात है धर्म धारणा करता है जीवन की धारणा करता है इह लोक में पर लोक में दोनों तरब सुख देता है मध्या मारग है अंत में मध्या में आदी में सर्वत्र आनंद और सुख दिने वाला होता है और इसने यह महाभारत के मध्या में गीता है और उसका सार महाभारत के अंतिम अध्या में पाछ श्लोक हैं उसको भारत सावित्री गार जाता है उसमें व्यास भार्षी बताते हैं माता पित्र सहस्तराणी पुत्रदार शतानी चाहर्शस्थान सहस्तराणी भयस्तान शतानी दिवसे दिवसे मुढम आविशंतिन पंडिदा है संबंद बनते हैं रिष्ट बनते हैं बिगडते हैं मरने के बाद समाप्त होते हैं अगले जयदमें फिर से जुड़ते हैं ये कइश प모स्तराणी फुत्रदारा शतानी जोसारे शनुपवुतानी यांद याश्यंथी चाहते हैं और हर्षय शोग के प्रसंद जीवन में चलते हैं, पूरा सुख में जीवन नहीं होता है, उसमें दुख रहता है, और पूरा दुख में जीवन नहीं होता है, उसमें भी सुख रहता है, तो सुखदों के धूप चाओ का खेन चलते रहता है, उससे ज्ञानी लोग मोहित नही तो जीवान एक सबक चलने वाला प्रवास है, उसमें जन्म के बाद मृत्यों- मृत्यों के बाद जन्म ऐसे चलता है लेकिन वो यात्रा करने वाला जीव यह प्रारंबा करता है और अंता में फिर वही जाता है यह अप्रा उसकी सत्र चलती है वो समाप्त नहीं हो जाए और इसलिए इन सब की साथ में धार्णा करके सबको वहां तक ले जाने वाला जो धर्म है वो छोड़ना नहीं चाहिए मरता हो तो भी धर्म ही छोड़ना चाहिए मजातु कामान न भायात न लोबात धर्मम के जिवी तस्यापी है तो क्योंकि सुखा दुखा यह हमें जाने वाली बात है धर्म पर कायन रहने की यह बहुत है महाभारत को और अभी पर्यावरन की यह मुना जी की जल की चर्चा हो रही थी उसका करण जया है यह समस्या उत्तम न क्यों होनी चाहिए इस समस्या का बोलबाला सही द््यान प्राप्त किया विश्वणे ऐसा जो कहते है उस विध्यान युग में ही एस समस्या क्यों आनी चाहिए उसके पहले जो हम अज्यानी थे हमारे साबने यह क्यों नहीं आये उसके अनेक कारण है सारा उसमें हम धर्माचरण को छोड़ कर चले क्योंकि धर्माचरण कहता है तुम जीओ लेकिन दूसरों को जिलाओ जो स्रीकिष्टन ने कहा है योगा करमसु कौशलमा तथागत ने कहा है कुशलस से उपसम्पदाओ कि कुशलता क्या है अपना हित साधना लेकिन किसी के हित को शती न पहुचाते हुए यह करना इसको कुशलता थागा है तो हमने अपनी लालज के लिए अपनी हवस के लिए बहुत दौवान किया सुष्टिका और वापस दिया नहीं क्योंकि हमारा ज्ञान आधनिक ज्ञान ऐसे कहता है कि किसी का कोई संग्ण नहीं एक दूसरे से और इसलिए जो बल्वान है वो जीएगा बल्वान बनो बाकी कि लोगों भी परवांट करो तुम जीओ प्रक्रिया में तूम सीखकर अधिक उन्नत होते होते श्रेयक को पहुशते हो और इसलिए तुमको जीना चाहिए सजीं म से उपवोग से नहीं और लेते हैं उतना वापस देना चाहिए इस बात को जब मनुष्य ने छोड़ दिया तो सारी विपता आगे बहती उर्जा को लेना छोड़कर पुर्थ्वी के जो भंडारे उर्जा के सारे भंडारे जो कभी रिप्लेस नहीं होते उनको आमने खोड़ कर लिगा रहा समाप्त कर दिया उसकी जो प्रक्रिया उसके उपभोक किया उसमें से जो विश्पएदा होता है वो सारे और हम भारत के लोग हमने कुछ दश्या कुछ सतक कहिए उसको ही भूल कर हमने निकाले महावारत का पटन बंद क्यों गया महावारत अगर पढ़ते रहते घरों में तो यह ज्ञानपने आप आता है लेकिन हम कहते हैं महावारत पढ़ते वहां कलो होता है बिल्कुल गलत ब कर निर्मिती को एथिक्स का बंदन पहले से है आप बड़े वज्ञानिकों या बड़े साहित्तिकों आपको स्थूर्ती आईए प्रेना और बहुत अच्छा एक निकाल आपने कुछ प्रयोप करके प्राड़क तत्वा कला का प्रकार अथ्वा आपकी अभिव्यक्ति लेक क्योंकि आत्मनों मोक्षार्था में यह तो ठीक है लेकिन वो जगा धिता यह चो होना चाहिए महामारत में यह कहानी है कि एक मुनी की तपस्या बहुत अच्छी चलती थी एक बार घानस का बैटे ते उपर से चिडिया गई उसने विठ्ठा कर ली इनके सर पे तो एकदम जाग गए देखते तो विठ्ठा तो देखा कोंसी लिडिया है तो तेज इतना था तो चिडिया जलकर भसन हो गई तो इनको बड़ा अच्छा लगा बहुत पावर्फुल हो गया मध्धान हो गया था भोजन विठ्षा का समय तो गए शहर में विठ्षा वांगी एक बड़े घर के सामने खड़े होकर तो गुरुहीन आई विठ्षा लेकर उतने वे उनके पती आ गया त तो उसने विठ्षा वाजू रखी पहले पती के आओ अगे की सारा होने के बाद फिर विठ्षा तब तक ये धूप में गड़े तप रहे अंदर से भी तप रहे और जैसे वो गुरहीनी विठ्षा डाल रहे उसके उबर आखे लाल करके देख रहे तो विठ्षा देते दे वो गुरहीनी उनको कहिती है कि महराच मैं कुई चल्डिया नहीं हूं जो जलकर बस बहुँए है अंको आशर लगा ये तुमको कैसे पता चाओ तक मुझे चलता है पता यह शक्ति कहां से इसक्ति कहां से मिली मुझे कहां से मिली मैं बताती हूँ ने आपने क्या करना ये जाने का मेरा अधिकार नहीं है. मुझे यह शक्ति इसलिए मिली कि मैं अपने करतोवे के आचाने ठिक करते हूं. मैं गुरुणिया हूं. पती की अभगत मेरा पहला काम है. आपको भीक्षा जिना मार काम है. लिके दो मैंसे क्या मेरा धर्म हो वह है? मैं वह करते हूं, प्रा लेकिन यह बताने का अधिकार मेरा नहीं है. दूसरा एक शहर है पास में, वहाँ एक कसाई रहता है, वह मास बेचता है. उसका अधिकार आपको उपदेश करने का. उनको और आश्चर जगा. कि कसाई मुझे उपदेश करेगा. तो यह गाए वाँ. तो कसाई में दूर से ह अधिकार मारा आपको यह सानने होगा, मौस की दुकाने वगरे हैं. आप वहीं से मुड़ जाओ बाए तरफ एक आपका पेड़ा मंदिर है नीचे उसके पास जोपड़े मेरी है. वहां रुकिये मैं आता हूँ. को आश्चर भी इसको कैसे पता जगा ना, इसको ढूमने आ तो आया अपना दुकायों का आप बगर करते धन्ना होना के बाद, हाथ पर जोए अंदर उसके वृद्धम आता पी ताकि उनकी शिर्वाव गरती, फिर फलों के ठाली वगर लेका उपस थी दुआ कि लीजे माराश और बता ये क्या प्रयोजा है. प्रयोजन तो है लेकिन पहली ये बता कि तुझे पता कैसी चला। तो उसने कहा कि माराश करता ये है, एक संतुलन है, वहरागी बिल्कुल ठीक है, मोक्षे बिल्कुल ठीक है, लेकिन आप अन्य धर्मों की उपेक्षा करोगे, आप आत्मसाधना में अपने शरीर मन बुद्धी की उपेक्षा करो ये तो नहीं होगा, आप अगर धर्म की या मोक्षे की साधा में अर्थकाम को छोड़ देगे, तो साधा नहीं तुबहरा शरीर जो हो जाएगा, ऐसे ही मानव अपने लिए सबका संवार करें, वह भी जीवी बाएगा, हर बात में एक संतुलन है, ये जो संदेश है, हमारा सारा हीतिया, हमारा राठ ट्र इसी के लिए जन्मा है, और इसी का प्षरयोजन जब जब उपस्थित पर, तब हम बढ़ते आगेवन locks, अंचे, उच्छे होते, और इसलिए हमारे सारे गरंथों में, हमारे सारी प्वत ज्यान में, अजकल मेसेंज कहते हैं, मेसेंज कहा है, सब्सक्राइब करने का इस इतिहास पर गवरो करने का और इसके अनुसार एक युगानुकूल देशानुकूल नई रचना खड़ी करने का और रचना का रूप अलग होगा जास उन्हें हाथ में दर्भा लेकर एक घुट्णों तक की दोती वगरे वगरे लेकर घुमते थे आज के और प्रबोधनकारों को ऐसा घुमने की आवश्यक्ता नहीं उनके पास वहाँ नहीं कुछ है लेकिन तत्ववे कायम रखते हुए ए अमरीका बनेंगे रशिया बनेंगे उस तो नकल होगी वह तमाशा देखने के लिए लोग आएंगे दूर जूर से लेकिन वह तमाशा होगा वह भारत का विकास नहीं होगा हमारी गाड़ी दीरे दीरे उस और मुड रही है उस प्रकार जा रहे है यह अच्छी बात है लेक संतुलंगा धर्म वालूँ नहीं इसलिए वह तुरंत लागो करता है यह कम करो वह करो सारी गायों को आप बन कर तो गायों को बन कैसा करेंगी तो गोबर से कारबन निमी इतने फैक्रिया जिनकी है उनका नहीं उता है यह गायों गया लेकिन चलता है उसमें कुछ दियान में बहुत है अब इतने इतने आगे आगे तो अबाट तन कैसे करेंगे एकदम हो सब्सक्राइब परण जाएगी देरे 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 लेकिन मन में रख करके अबाट तन करना है हमको एक लंबा मोल खीश से वापस आना पड़ेगा और यह सब करने के लिए यह आवश्चत है उसके लिए इसका गवरो अपने मन में चाहिए उसके लिए इसका इतियास मालूम चाहिए इसका भूगर मालूम चाहिए यह बात बिल्कुल सही है इतियास याने पुस्तक की कथा नहीं होती है इतियास याने नदी होती है इतियास याने परवत होता है इतिय इतिहास याने उनके कथा पुरान होते हैं, इतिहास याने उनके वह उशावली में हमारा भी स्थान है, यह गोरो होता है. जहां भारत में गाव गाव में लोग बताए जाते हैं, यहां सीता जी नहीं की, सीता जी कहा था भारत में जाकर नहीं पता नहीं, हर जगह बताते हैं, यह बड़ा ठीला इसलिए है कि भीम ने इसको लाकर रखा है, हम कितने जगह पर भीम ठीले रख गया, रख गया की नहीं ने गया है बात नहीं हम उससे जुड़ते हैं हम भीम से जुड़ते हैं तो भीम के पुर्शार्थ से जुड़ते हैं भीम के पुर्शार्थ से जुड़ते हैं दुर्योधन के नहीं पुर्शार्थ दोनों में था लेकिन दिशा भीम की वो दिशा कौन से उससे जुड़ते है यह जुड़ना अत्कंत आवश्चक है इसके लिए भूगोल, इतिहास, कताएं, सब कुछ चाहिए और जैसाज का जमाना है, सबुद भी चाहिए तो इसके लिए बहुत यह काम आसान नहीं है लिकिन किया एक कुस्तफ मैं में देखा है बहुत सुन्दर हुआ है तो विद्वान लोग और उसकी संब्सक्राइब लेकिन मेरे कैसे इतिहास शास्त्र से जिसका संबंद नहीं है उसको भी यह बहुत सारी सामगरी प्रदान करने वाले कुछ और यह काम लगकर आप लोग कर रहे हैं आज हमारे यह सुब्वगात थोड़ी शुरू हो गई है इस और हम सभी लोग जागरोत हो रहे हैं यह अब विचारधारा का प्रशन नहीं रहा यह सभी विचारधाराओं में लोगों को ऐसा लगता है अब यह प्रकार भारत में शर्वत्र और ऐसा जहां जहां जो कुछ है उसको वहां के लोगों से वहां से शावशन प्रशाशन से वह किसी का ब्यों प्रुच्षान मिलने की प्रक्रिया चल रही है यह अच्छी बार है लेकिन जो काम इन्होंने किया है वह उतर्फ शुरू तब से ही काम चल रहा है। और ऐसा काम सपक चलाने की तुरिणा देने वाले विभी लाल जी जैसे महापुरुष थे। इसलिए वो चला। लगकर उनमे थावसाल उनके पूरे हुए तो मिलने गया था। तो पहले जाकर अभिनांदर में उतना हो गया बस वो तीम मिनिट का उनके संबन्द में बात हो गए। हम गये थे उसी के लिए। लेकिन बाकी सारी बात इतिहास महाबारत दिल्ली इंदर प्रस्था है। उसमें यह होना चाहिए वो होना चाहिए। अभी तक नहीं हुआ जर उनको अपने श्रेय का मारग मालूम है। लेकिन उससे उनका समाधान नहीं होता। मैंने जो पाया है वो सब को देना है। क्योंकि वो कल्यार का मारग है वो सब को मिलना चाहिए। इस तरपन से उनकी तपस्या श्रेय प्राप्ति के बाद भी चलती रहती थी। तो उस साल क्यायो में उस समय बीबी लाल जी को कुछ प्राप्त करना शेश नहीं था। उनके पास नाम था सब कुछ था। लेकिन दिल्दे में इंद्रप्रस्था है ये उजादर अभी तक क्यों नहीं हो रहा है ये उनकी विज़ना। ऐसा है लोगों के कारण अंग्रे जोने भरसक प्रयास के आई ये सब हम भूल जाए तो भी कि हम भूले नहीं और फिर से याद करने के लिए हमारे पास सामगरी उपलब्द है ये होता है और इसलिए आज मुझे लगता है उनके प्रती मन ही मन कुर्टगनकता विख्त करके और इस पुस्तक का विमोचन हम नहीं किया है तो इस पुस्तक का प्रचार प्रसार करने के लिए जो कुछ करना है वो हम करें और भी दो तिन उपक्रम यहां बताएगे वो उसी धर्मततों पर आधाली उपक्रम है श्रद्धा किसी वाग्यान पराप्त नहीं होता है उस श्रद्धा का उसको आधार है तो उनके भी प्र कि विल्लाजी का जो हम स्मरण कर रहे वह अभी सारकप होगा इस पुस्तक का भी उप्योग होगा यह सब हो ऐसी शुभकावना मैं आपको देता हूं और मेरे चार्शार करने